Hello friends, welcome to your sweet channel Prayas by Vinod में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, इस समय वैवाहिक सीजन चल रहा है और हम लोग शादियों के धूमधाम में कुछ इस तरह से मस्त हैं कि हम और हमारे द्वारा कुछ ऐसी असावधानियाँ हो रही हैं जिसको हम इग्नोर कर रहे हैं। तो आज हम बात करेंगे वैवाहिक सीजन पे, जो हम लोग कुछ असावधानियाँ करते हैं उनको ना करें, उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि शादी विवाह में हमारे यहाँ आतिशबाजी और पटाखों का बहुत क्रेज है। तरह तरह के पटाखे हम लोग छुटाते हैं। थोड़ी सी खुशी, कुछ पलों की खुशी या कुछ घंटों की खुशी मान लेते हैं, उसके लिए हम लोग इतना ध्वनि प्रदूषण, इतना वायु प्रदूषण कर देते हैं कि जिसका वातावरण में बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। जी हाँ, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण पटाखे और आतिशबाजी के रूप में हम लोग करते हैं, साथ में हाई फाई डीजे, जिससे कितना ध्वनि प्रदूषण होता है हम लोग कभी नहीं सोचते हैं, क्योंकि हम लोग तो अपनी खुशियों में मशगूल रहते हैं। नहीं दोस्तों, हमें ध्यान देना चाहिए। आज हम लोग जो भी अपने वातावरण के साथ कर रहे हैं, पर्यावरण के साथ कर रहे हैं, हमारे आने वाले बच्चे या उनके बच्चे हमारे द्वारा बनाए गए इसी वातावरण के शिकार होंगे। तो दोस्तों, हम लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग आज ऐसा कुछ ना करें जो कल को हमारे ही बच्चों के लिए या हमारे ही समाज के लिए असुविधा बने या या बीमारियों का कारण बने। ज़रूरत है दोस्तों तो सिर्फ थोड़ी थोड़ी जागरूकता की। हम लोग थोड़े थोड़े जागरूक हों और अपना आज नहीं, अपना कल देखें हम कि कल क्या होगा। हम लोग लाखों रुपए की आतिशबाजी, लाखों रुपए का डीजे पे सब खर्च करते हैं, तो वहाँ ज़रूरत है सिर्फ हमें ये सोचने की कि हम कम से कम ध्वनि प्रदूषण करें, वायु प्रदूषण करें जिससे कि हमारा कल बेहतर हो। इस दिशा में प्रशासन स्तर से भी कितना तेज़ी से काम चल रहा है। दोस्तों, आप सभी को एक बार फिर से अवगत करा दें कि हमारे यहाँ जब भी शादी विवाह अब होगा 2018 में, तो हम लोगों को hi fi DJ sound service या किसी भी बड़ी आवाज़ वाले इंस्ट्रूमेंट को बजाने के लिए प्रशासनिक अनुमति लेने की ज़रूरत पड़ेगी। जी हाँ, इसके बगैर हम कोई भी डीजे, कोई भी साउंड बजा नहीं सकते हैं सार्वजनिक क्षेत्र पे। उसके लिए हमें अनुमति की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें हमें समय दिया जाएगा शाम को छः बजे से रात दस बजे तक। दस बजे के बाद हम कोई भी डीजे नहीं बजा पाएंगे। इसको ध्यान में रखिएगा दोस्तों। जैसा कि हम सभी जानते हैं दोस्तों, शादी विवाह जब भी कोई खुशी का मौका होता है, हम लोग बहुत सारी बुराइयां साथ इकट्ठा कर लेते हैं। जैसे कि आजकल एक फैशन सा बन गया है कि लोग बहुत सारा ड्रिंक कर लेते हैं। सोचिए कितनी गलत बात है। एक अच्छा सा शुभ अवसर है, अपनों का संग है, शुभ मुहूर्त है, उसमें अब हम सेंस में ही नहीं हैं। हम ड्रिंक किए हुए इधर पड़े उधर पड़े। अपने आप में एक बार सोचिए कितनी बुरी बात है। हम बगैर पिए, बगैर अपने अंदर बुराइयां लाए भी तो अपने खूबसूरत पलों को एंजॉय कर सकते हैं। उससे हमारा पैसा भी बर्बाद हो रहा है, स्वास्थ्य भी बर्बाद हो रहा है, लोग बुरी नज़र से भी देख रहे हैं। क्यों करें हम ऐसा? दोस्तों, जितनी भी बुराइयां ऐसी हों इन सबको छोड़ दो, बाहर निकलो इससे बाहर, एक आत्मविश्वास जागृत करो। दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। जब जागो तब सवेरा। दोस्तों, हम लोगों को एक संकल्प लेना होगा कि हम लोग पर्यावरण को बचाएंगे, क्योंकि पर्यावरण है तो हम हैं। एक बार इस पर विचार ज़रूर करिएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट के साथ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए विदा चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।